Hello students, IB technical classes के अंदर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, यानी Working Of SCR की बात करेंगे। SCR किस तरह से ऑपरेट होता है, इसका वर्किंग मोड क्या-क्या होता है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका होता है आईवी कैरेक्टरिस्टिक्स, इसी को हम लोग VI कैरेक्टरिस्टिक्स भी बोलते हैं। SCR का देखेंगे हम लोग, यानी जो वर्किंग है उसको हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे VI कैरेक्टरिस्टिक्स के माध्यम से। तो आज की इस वीडियो में आपको बहुत कुछ पता चलने वाला है, वर्किंग मोड क्या-क्या हो सकता है, फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड क्या है, रिवर्स ब्लॉकिंग मोड क्या है, फॉरवर्ड कंडक्शन मोड क्या है, लैचिंग करंट क्या है, होल्डिंग करंट क्या है, गेट ट्रिगरिंग का क्या रोल होता है। तो बहुत सारा इंफॉर्मेशन आज की इस वीडियो में आपको मिलेगा और बहुत आसानी से ये सारा चीज़ आपको समझ में आ जाएगा। अगर आप वीडियो को पूरा देखिएगा, आराम से देखिएगा, तो आपको कोई भी डाउट नहीं बचेगा आज की इस वीडियो के बाद SCR से रिलेटेड। इससे पहले के वीडियो में हम लोग कंस्ट्रक्शन डिटेल पूरी च-, पूरा चर्चा कर चुके हैं, कैसा बना हुआ था, कितना नंबर ऑफ लेयर होता है, वर्किंग मोड क्या है, बाइपोलर, यूनिपोलर, रेटिंग क्या है, वो सारी बात हम लोग किया था। तो आज की इस वीडियो में हम लोग केवल वर्किंग और VI कैरेक्टरिस्टिक्स से रिलेटेड बात करेंगे। तो इसके वर्किंग को समझने के लिए हम लोग इसको तीन कैटेगरी में, यानी वर्किंग जो इसका है वो तीन कैटेगरी, तीन मोड के अंदर बटा हुआ होता है। यानी इन तीनों कैटेगरी को, इन तीनों मोड को मिलाकर Working Of SCR कहा जाता है। क्या-क्या मोड होता है? तो एक आपका रिवर्स ब्लॉकिंग मोड होता है, दूसरा फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड होता है और तीसरा फॉरवर्ड कंडक्शन मोड होता है। इन तीनों को मिलाकर SCR वर्क करता है और उसी Working Of SCR को हम जिस डायग्राम के द्वारा दर्शाते हैं उसी को हम लोग VI characteristics of SCR कहते हैं। तो आइए सबसे पहले हम लोग रिवर्स ब्लॉकिंग मोड को समझते हैं। रिवर्स का मतलब ही क्या समझ में आ रहा है कि हम लोग रिवर्स वोल्टेज अप्लाई करेंगे। क्या मतलब हुआ कि यहाँ पर पी टर्म रीजन है आपका, पी प्लस रीजन होता है, एन माइनस रीजन होता है, पी और एन प्लस। ये प्लस माइनस क्या डिनोट कर रहा है आपको पहले से मालूम होगा कि यहाँ पर हेवली डोप्ड को ये दर्शा रहा है, ये लाइटली डोप्ड को और ये मॉडरेटली और ये हेवली डोप्ड को दर्शा रहा है। तो यहाँ पर जो आउटर पी रीजन है, यानी जो एनोड टर्मिनल होगा हमारा, इस एनोड टर्मिनल पर यदि हम क्या करें, बैटरी का निगेटिव टर्मिनल कनेक्ट करें, यानी P plus region majority of hole वाला जो लेयर है उसके साथ बैटरी का कौन सा टर्मिनल लगा रहे हैं, निगेटिव टर्मिनल लगा रहे हैं। और यहाँ पर एन रीजन यानी मेजोरिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन जहाँ पर है वहां पर बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल लगा रहे हैं। तो ऑब्वियस आपको मालूम होगा कि यदि हम P प्लस रीजन से निगेटिव टर्मिनल कनेक्ट करते हैं तो ये जो रीजन बनेगा या यहाँ पर जो जंक्शन बनेगा वो कैसा बनेगा, रिवर्स बायस बनेगा। तो P के साथ क्या है, निगेटिव टर्मिनल होगा। तो यहाँ पर जो जंक्शन क्रिएट होगा वो कैसा होगा, J1 जो जंक्शन होगा वो रिवर्स बायस होगा। इसी तरह यहाँ पर आपका हम तीन जंक्शन बनता है, J1 है, J2 है, J3 है। तो J3 के अक्रॉस देखिए कि यहाँ पर कैथोड जो है ये टर्मिनल है, यानी कि यहाँ पर N जो रीजन है इसके साथ क्या लगा हुआ है, बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल लगा हुआ है। तो जब N के साथ प्लस लगाते हैं इसका मतलब ये भी जो जंक्शन होगा J3 कैसा होगा, रिवर्स बायस के अंदर होगा। बाकी बीच वाला जो जंक्शन है J2, इसको ध्यान से देखिए कि बैटरी के सामने कौन सा है, बैटरी के सामने आपका ये N reason है, तो N के सामने बैटरी का कौन सा टर्मिनल है, निगेटिव टर्मिनल है। ये P reason है और P के सामने कौन सा है, पॉजिटिव टर्मिनल है। तो यहाँ पर जब P के साथ पॉजिटिव टर्मिनल, N के साथ निगेटिव टर्मिनल होता है तो जंक्शन कैसा होगा, तो जंक्शन फॉरवर्ड बायस होगा। इतना बात आपको पता चला कि हम लोग बैटरी के निगेटिव टर्मिनल को P के साथ लगा दिया है, पॉजिटिव टर्मिनल N के साथ लगा दिया, तो यहाँ पर जो तीन जंक्शन था वो अलग अलग बायस के अंदर चला गया है। J1 reverse bias के अंदर चला गया है, J2 forward bias के अंदर और J3 reverse bias के अंदर। इतना चीज आपको समझ में आ गया। तो अब इसके अंदर काम क्या होगा वो ध्यान से समझिए। तो जब ये रिवर्स बायस है तो आपको क्या मालूम है, रिवर्स बायस मतलब क्या है कि रिवर्स बायस के अंदर यहाँ पर डिप्लीशन लेयर ज़्यादा चौड़ा क्रिएट हो जाता है और वहां से कोई भी कंडक्शन करंट पास नहीं करता है। तो यहाँ पर हमने दिखाया है J1 है और ये ओपन की तरह बिहेव करेगा, J1 terminal के क्रॉस ओपन सर्किट की तरह बिहेव करेगा, यानी यहाँ पर कोई भी करंट फ्लो नहीं होगा, कंडक्शन नहीं होगा। सिमिलरली J3 भी आपका किसमें था, रिवर्स बायस के अंदर था, ये भी आपका ओपन की तरह काम करेगा। और J2 J2 terminal यानी जंक्शन था, ये किसके तरह, फॉरवर्ड की तरह यानी शॉर्ट की तरह काम करेगा। लेकिन क्या एनोड से कैथोड की तरह पूरे SCR के अंदर करंट फ्लो होगा? तो SCR के क्रॉस करंट फ्लो नहीं होगा, क्योंकि आपका J1 और J3 क्या है, ओपन की तरह बिहेव कर रहा है, यानी एनोड से कैथोड करंट फ्लो नहीं होगा। ठीक है, बाकी यहाँ पर एक गेट टर्मिनल होता है जो P reason के साथ लगा होता है, तो हमने दिखाया है गेट क्या है, ओपन है, यानी गेट के क्रॉस हमने कोई भी करंट नहीं दिखाया है, यानी गेट के क्रॉस कोई भी बैटरी नहीं कनेक्ट होगा और ना ही गेट के क्रॉस कोई करंट होगा, यानी IG की वैल्यू, गेट करंट की वैल्यू जीरो होगी। तो रिवर्स ब्लॉकिंग मोड के अंदर क्या क्या पता चला आपको, ऐसा मोड जिसके अंदर P reason से P reason से निगेटिव टर्मिनल, N reason से पॉजिटिव टर्मिनल कनेक्ट करते हैं, जिसमें आपका J1 और J3 reverse bias के अंदर आ जाता है, J2 forward bias के अंदर आ जाता है। तो इस मोड को ही हम क्या कहते हैं, रिवर्स ब्लॉकिंग मोड कहते हैं, जिसके अंदर J1 और J3 reverse bias होने की वजह से ओपन की तरह बिहेव करेगा, J3 close, J2 close की तरह बिहेव करेगा, J1 J3 open की तरह।
यानी कि इसमें एनोड से कैथोड तक नॉर्मल वोल्टेज पर कोई भी करंट फ्लो नहीं होगा, यानी कंडक्शन नहीं होगा। क्लियर है यहाँ तक? इसी को रिवर्स हम लोग रिवर्स ब्लॉकिंग मोड बोलते हैं। अगर हम लोग इसी चीज को अगर कैरेक्टरिस्टिक्स से दिखाते हैं, आप उधर पूरा छोड़ दीजिए, आप सिर्फ यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, कैरेक्टरिस्टिक्स को दिखाना चाहें तो रिवर्स वोल्टेज, तो रिवर्स वोल्टेज किधर दिखाते हैं? अगर मान के चलिए हम इस एक्स एक्सिस पर एनोड टू कैथोड वोल्टेज दिखा रहे हैं, तो इधर फॉरवर्ड हो गया, इधर रिवर्स हो गया। तो अभी कौन सा वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं हम? रिवर्स वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं। तो रिवर्स वोल्टेज है तो इस साइड की बात होगी हम लोगों की। तो यहाँ पर ग्राफ कुछ इस तरह से हम दिखाते हैं, इस तरह का ग्राफ होगा और यहाँ पर नीचे में दिखाएंगे करंट। इसका मतलब क्या होगा, ध्यान से समझिएगा कि इसका मतलब क्या हो रहा है, एनोड टू कैथोड हम वोल्टेज दे रहे हैं, लेकिन वोल्टेज दे रहे हैं तो नॉर्मल एनोड टू कैथोड जो है कंडक्शन करंट फ्लो नहीं होगा क्योंकि J one J three open है, लेकिन कुछ ना कुछ लीकेज करंट पास होगा। J1 और J3 के क्रॉस क्या होगा, कुछ ना कुछ लीकेज करंट पास होगा, जिसको हम रिवर्स लीकेज करंट कहते हैं। तो उसी चीज को हमने दिखाया, थोड़ा सा नीचे दिखाया है, मतलब क्या है कि कुछ ना कुछ रिवर्स करंट फ्लो हो रहा है, यानी लीकेज करंट फ्लो हो रहा है। और आपको मालूम होगा डायोड के अंदर आपने कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ रखा है कि जब हम लोग क्या करते हैं, एक सर्टेन रिवर्स वोल्टेज को एनोड टू कैथोड रिवर्स के अंदर बढ़ाते जाएंगे बढ़ाते जाएंगे तो एक समय ऐसा आएगा कि ये J1 और J3 जो है फेलवर हो जाएगा, यानी इसका जो बैरियर था पोटेंशियल बैरियर वो खत्म हो जाएगा और पूरा एनोड से कैथोड की तरफ करंट फ्लो होने लगेगा। उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ब्रेकडाउन बोलते हैं। तो यहाँ पर आपका रिवर्स ब्रेकडाउन आकर हो जाएगा यदि वोल्टेज बढ़ाते जाइएगा तब। तो जब तक ब्रेकडाउन नहीं हो रहा है तो ये वाला मोड जहां तक ब्रेकडाउन होने से पहले तक लीकेज करंट जहां तक पास हो रहा है, इस मोड को ही हम क्या कहते हैं, रिवर्स ब्लॉकिंग मोड कहते हैं, जिसमें J1 और J3 reverse होता है, reverse bias, J2 forward bias में होता है। नॉर्मल कोई भी करंट फ्लो नहीं होगा, ओनली लीकेज करंट पास होगा। लेकिन वोल्टेज बढ़ाते जाइएगा बढ़ाते जाइएगा तो रिवर्स ब्लॉकिंग मोड के अंदर एक ऐसा समय आएगा जिसमें आपका जो J1 और J3 है वो आपका कंडक्शन मोड के अंदर चला जाएगा, यानी वो ब्रेकडाउन हो जाएगा और यहां से आपका हेवी एनोड करंट फ्लो होगा रिवर्स डायरेक्शन के अंदर। तो इसी चीज को हमने यहां पर दिखाया है। I hope clear हुआ होगा रिवर्स ब्लॉकिंग क्या है। फॉरवर्ड ब्लॉकिंग के अंदर हम क्या दिखा रहे हैं, फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड का मतलब क्या हुआ कि जब बैटरी का जो पॉजिटिव टर्मिनल है, जब बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल किसके साथ कनेक्ट हो, पी रीजन के साथ कनेक्ट हो, यानी एनोड के साथ कनेक्ट हो, और निगेटिव टर्मिनल किसके साथ हो, कैथोड के साथ, यानी एन प्लस रीजन के साथ। तो पी के साथ जब पॉजिटिव, एन के साथ निगेटिव, मतलब क्या है, ये फॉरवर्ड फॉरवर्ड वोल्टेज हम लोग अप्लाई कर रहे हैं, anode to cathode voltage forward में है, तो यहाँ पर जो यानी ब्लॉकिंग का काम होगा वो फॉरवर्ड वोल्टेज की वजह से हो रहा है, इसीलिए हम लोग फॉरवर्ड ब्लॉकिंग वोल्टेज कहेंगे इसको, और इस मोड को फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड कहा जाएगा। फिर से देखिए यहाँ पर जंक्शन जो बनेगा क्या बन रहा है, J1 junction बन रहा है, J2 बन रहा है और J3 बनेगा। लेकिन अब देखिए ये P terminal किससे है, पॉजिटिव से, तो यहाँ पर का जो J junction होगा J1 वो किस में होगा, फॉरवर्ड बायस के अंदर होगा। सिमिलरली J3 जो है वो निगेटिव आपका जो रीजन है, ये निगेटिव रीजन किससे कनेक्टेड है, N टर्मिनल से कनेक्टेड है, तो जिसकी वजह से क्या होगा आपका जो G3 J3 है, ये J3 किस में आएगा, फॉरवर्ड बायस के अंदर आएगा, क्योंकि एन रीजन निगेटिव से कनेक्ट है, तो यहाँ पर J3 क्या होगा, फॉरवर्ड। लेकिन बैटरी के सामने ये वाला रीजन देखिए, ये एन रीजन है, लेकिन टर्मिनल कौन सा है, पॉजिटिव। टर्मिनल कौन सा है, पॉजिटिव। ये माइनस रीजन है, लेकिन टर्मिनल कौन सा है, सॉरी ये पी रीजन है, लेकिन पी के सामने माइनस है, मतलब क्या, पी को माइनस के सामने कनेक्ट किए हुए हैं और एन को प्लस के सामने, यानी ये वाला जो रीजन होगा J2 reason होगा, ये कैसा रीजन कहलाएगा, यानी किस कंडीशन में ये रिवर्स बायस के अंदर है। मतलब क्या हुआ कि इसी चीज को हम लोग यहाँ पर देखा है कि J1 forward bias के अंदर है, J3 forward bias में, यानी क्लोज की तरह बिहेव करेगा, लेकिन J2 जो रिवर्स बायस के अंदर है ये ओपन की तरह बिहेव करेगा, और फाइनली आपका इस स्थिति के अंदर भी कोई करंट फ्लो नहीं होगा। इवन हम लोग वोल्टेज कैसा दे रहे हैं, फॉरवर्ड वोल्टेज दे रहे हैं, फिर भी यहाँ पर ब्लॉकिंग का काम हो रहा है, क्योंकि J2 किस तरह से काम कर रहा है, ये ओपन की तरह बिहेव करेगा, यानी अभी भी आपका एनोड से कैथोड की तरफ करंट फ्लो नहीं होगा, main current conduction current flow नहीं होगा। तो इसी स्थिति को हम क्या बोलते हैं, फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड बोलते हैं कि हम लोग फॉरवर्ड वोल्टेज दिया, J1 और J3 forward bias में है, लेकिन J2 reverse bias होने की वजह से नॉर्मल वोल्टेज पर ये ओपन की तरह बिहेव करेगा और कोई भी करंट इसमें एनोड करंट फ्लो नहीं होगा। लेकिन माइनर कुछ ना कुछ लीकेज करंट पास होता है, तो हम लोग इसको दिखाते हैं फॉरवर्ड वोल्टेज है, तो यहाँ पर कुछ ना कुछ लीकेज करंट पास हो रहा है, तो यहाँ से यहाँ तक वोल्टेज आप अप्लाई कर रहे हैं, लेकिन फिर भी मेन करंट फ्लो नहीं हो रहा, तो इसी मोड को हम क्या कहेंगे, फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड कहेंगे। अब तीसरा मोड समझिए जो सबसे इंपॉर्टेंट मोड है वो क्या है, फॉरवर्ड कंडक्शन मोड। कोई भी चीज इसके अंदर अलग नहीं किया, पहले की तरह ही P आपका पॉजिटिव के साथ, N negative के साथ, J1 आपका फॉरवर्ड बायस, J3 आपका फॉरवर्ड बायस, J2 आपका रिवर्स बायस। केवल चेंजिंग क्या करना है, फॉरवर्ड कंडक्शन मोड के अंदर जो एनोड टू कैथोड वोल्टेज दे रहे थे इसको बढ़ाना है। बढ़ाते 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 एक समय ऐसा आएगा जिसमें जो J2 था वो क्या हो जाएगा, ब्रेकडाउन हो जाएगा। J1 और J3 तो पहले से क्या था आपका, क्लोज था, यानी फॉरवर्ड के अंदर था, लेकिन J2 reverse की तरह बिहेव कर रहा था। तो हम एनोड टू कैथोड वोल्टेज बढ़ाते गए, बढ़ाते गए, बढ़ाते गए और एक समय ऐसा आया जिसमें J2 क्या हो गया, फेलवर हो गया, यहाँ पर का डिप्लीशन लेयर, और यहाँ से आपका करंट फ्लो करने लगा, यानी J2 भी क्लोज की तरह बिहेव करने लगा। तो यहाँ पर आपका क्या होगा, मेन करंट फ्लो होगा, जिसको हम एनोड करंट कहेंगे, यानी एनोड से कैथोड की तरफ करंट फ्लो होगा। और यही मोड है जिस मोड को हम लोग क्या कहेंगे, फॉरवर्ड कंडक्शन मोड, यानी SCR आपका क्या हो गया, ऑन हो गया, इसके across main current anode current flow हो रहा है। तो यही चीज को हम ग्राफ अगर दिखाना रहेगा तो क्या दिखाएंगे, यहीं पर, यहां तक आपका कोई भी हम बोल रहे थे करंट फ्लो नहीं हो रहा, वोल्टेज बढ़ा रही है, ये थोड़ा सा जो हमने करंट दिखाया वो क्या है, फॉरवर्ड लीकेज करंट है। J2 जब ओपन रहेगा तो कुछ ना कुछ माइनर करंट जाएगा, जिसको हम फॉरवर्ड लीकेज करंट कहेंगे। यहां पर वोल्टेज बढ़ाते गए, बढ़ाते गए, एक समय आया है जिस वोल्टेज को हम क्या बोलेंगे, ब्रेक ओवर वोल्टेज, जिस वोल्टेज पर क्या होगा, J2 आपका पूरी तरह से फेलवर हो जाएगा और ये क्लोज की तरह बिहेव करने लगेगा और यहां से कंडक्शन करंट पास होगा। तो इसको हम डॉटेड से दिखाकर इस तरह दिखाते हैं, यानी अब मेन हेवी करंट इसके अक्रॉस फ्लो होगा। तो अब इसी चीज़ का मेन डायग्राम पर आएंगे, आपको समझाएंगे VI characteristics. फिर से इसको एक बार बता दे रहे हैं कि P टर्मिनल पॉजिटिव के साथ, N टर्मिनल नेगेटिव के साथ, J1 forward bias, J3 भी फॉरवर्ड बायस, J2 आपका रिवर्स बायस। यहाँ पर वोल्टेज बढ़ाते बढ़ाते एक समय ऐसा आता है जब J2 फेलवर हो जाएगा, डिप्लीशन लेयर घट जाएगा, मेन करंट पास होने लगेगा। तो ऐसा स्थिति जिसमें आपका एनोड करंट फ्लो होता है, कंडक्शन होता है, forward anode to cathode voltage देने की वजह से, तो ऐसा मोड ही क्या कहलाता है, फॉरवर्ड कंडक्शन मोड कहलाता है। तीनों मोड आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। फॉरवर्ड ब्लॉक, ये रिवर्स ब्लॉकिंग मोड जिसमें करंट फ्लो नहीं हो रहा है, रिवर्स वोल्टेज है। Forward blocking volt, forward voltage apply कर रहे हैं, फिर भी J2 रिवर्स बायस होने की वजह से यहाँ पर ब्लॉकिंग का काम हो रहा है, करंट फ्लो नहीं हो रहा है एनोड करंट। लेकिन हम लोग वोल्टेज को बढ़ाते बढ़ाते एक समय ऐसा आएगा कि J2 फेलवर हो जाएगा, रिवर्स बायस में होने के बावजूद फेलवर होगा और डिप्लीशन लेयर आपका घट जाएगा, करंट फ्लो होगा, जिसको हम लोग फॉरवर्ड कंडक्शन करंट कहेंगे और यहाँ पर जो मोड होगा उसको फॉरवर्ड कंडक्शन मोड कहा जाएगा। यहाँ पर J1 को हमने क्लोज से दिखाया, यहाँ पर आप डायोड बनाकर भी दिखा सकते हैं। यहाँ पर भी क्या है, यानी जंक्शन के क्रॉस डायोड दिखा दीजिए एक फॉरवर्ड के अंदर, यहाँ पर भी फॉरवर्ड, और ये वाला जो डायोड होगा इसको उलट के यानी रिवर्स बायस के अंदर भी आप दिखा सकते हैं, आपकी मर्जी है, ठीक है।
अब यहाँ पर देखिए क्या-क्या चीज़ हम लोग दिखाया है। तो सबसे पहले रिवर्स ब्लॉकिंग मोड को देखिए, हम लोग reverse anode to cathode voltage था, ये पॉजिटिव, और ये वाला रिवर्स डायरेक्शन में यानी anode to cathode reverse voltage को दिखा रहा है। तो हम लोग इस साइड लेफ्ट साइड बात कर रहे हैं, वोल्टेज हम बढ़ा रहे हैं बढ़ा रहे हैं, लेकिन अभी कोई भी मेन करंट फ्लो नहीं हो रहा। ये माइनर सा करंट फ्लो होगा जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम रिवर्स लीकेज करंट बोलेंगे। क्यों रिवर्स लीकेज करंट फ्लो हो रहा है, मेन करंट क्यों नहीं फ्लो हो रहा है? क्योंकि यहाँ पर जो जंक्शन है J1 और J3 वो रिवर्स बायस के अंदर है, जिसकी वजह से यहाँ पर conduction current anode current flow नहीं होगा, केवल कुछ ना कुछ लीकेज करंट पास होगा। उसको हम लोग इस तरह से थोड़ा सा यहाँ पर आप ये क्या है पूरा करंट दिखा रहे हैं, तो ये वाला जो डॉट दिखा रहा ये क्या इतना दूर क्या दिखाया गया, माइनस के अंदर रिवर्स एनोड करंट जो कि बहुत माइनर है, जिसको हम लोग लीकेज करंट बोलते हैं। लेकिन एक समय ऐसा है वोल्टेज बढ़ा रहे हैं, लेफ्ट साइड आप बढ़ रहे हैं, मतलब क्या हुआ वोल्टेज इंक्रीज हो रहा है, फॉरवर्ड के अंदर के रिवर्स के अंदर लेफ्ट साइड बढ़ रहे हैं तो रिवर्स के अंदर वोल्टेज इंक्रीज हो रहा है एनोड टू कैथोड। तो बढ़ते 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 एक पॉइंट ऐसा आएगा जहां पर क्या होगा, वोल्टेज पहुंचने पर इसके अंदर जो J1 और J3 था ये फेलवर हो जाएगा और इसके अक्रॉस करंट फ्लो होने लगेगा, J1 J3 के अक्रॉस करंट फ्लो होने लगेगा। उस वोल्टेज को हम लोग क्या बोलते हैं, रिवर्स ब्रेक ओवर वोल्टेज, जिस वोल्टेज पर J1 J3 failure हो जाता है और कंडक्शन करंट पास होने लगता है। तो यहाँ पर एनोड करंट फिर क्या होगा, तेजी के साथ दिखाया क्या, रिवर्स के अंदर तेजी के साथ बढ़ेगा। तो ये मोड यहाँ तक, ये आपका यहाँ इतना वोल्टेज तक बढ़ाना SCR के लिए अच्छा नहीं होगा, आपका डैमेज हो सकता है, इसीलिए यहाँ तक ये बिहेव जो कर रहा है इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, रिवर्स ब्लॉकिंग मोड कहेंगे कि रिवर्स के अंदर वोल्टेज दे रहे हैं लेकिन करंट फ्लो नहीं हो रहा है। यानी SCR कैसा बिहेव कर रहा है, तो SCR हम बोलेंगे ऑफ है अभी, यानी इसके क्रॉस कोई भी मेन करंट फ्लो नहीं हो रहा है। तो फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। दूसरा देखिए, यहां से यहां तक अगर नाम दे दें हम इसका, ओ से लेकर एम तक नाम देते हैं, तो हम फॉरवर्ड के अंदर ये वाला वोल्टेज, फॉरवर्ड के अंदर यदि वोल्टेज बढ़ा दें हम लोग, तो यहाँ पर J1 J3 तो आपका फॉरवर्ड बायस, लेकिन J2 क्या है, रिवर्स बायस होने की वजह से बहुत तेजी से करंट नहीं बढ़ेगा। तो करंट फ्लो हो रहा है, फॉरवर्ड वोल्टेज बढ़ा रहे हैं बढ़ा रहे हैं, लेकिन करंट कुछ माइनर करंट फ्लो होगा, जिसको हम क्या बोलेंगे, फॉरवर्ड लीकेज करंट बोलेंगे, जो कि बहुत माइनर होगा। कहां पर, J2 open होने की वजह से, J2 reverse bias होने की वजह से मेन करंट नहीं फ्लो होगा, reverse leakage current flow, sorry forward leakage current flow होगा, जिसको हम यहां पर दिखाया है ओ से एम तक कुछ करंट फ्लो हो रहा है, जबकि वोल्टेज की वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो यहां से यहां तक ओ से एम तक जो है जहां पर हम वोल्टेज बढ़ा रहे हैं फिर भी मेन करंट नहीं बढ़ रहा है, तो इस स्टेज को ही हम क्या कहते हैं, फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड बोलते हैं। करंट क्यों नहीं राइज कर रहा है? क्योंकि आपका J2 terminal reverse bias के अंदर है। लेकिन इसी वोल्टेज को आप जब बढ़ाते जाइएगा बढ़ाते जाइएगा तो एक समय ऐसा आएगा जिस समय पर क्या होगा, ये J2 जो है वो फेलवर हो जाएगा, ब्रेकडाउन हो जाएगा और इसके अक्रॉस करंट फ्लो होने लगेगा। तो जिस वोल्टेज पर, जिस एनोड टू कैथोड वोल्टेज पर ब्रेकडाउन आकर होता है उसी को हम लोग VBO, break over, forward break over voltage कहते हैं। आप लिख लीजिएगा कहीं पर फॉरवर्ड ब्रेक ओवर वोल्टेज। जिस वोल्टेज पर क्या हो जाएगा, ये जो J2 है ये फेलवर होगा और इसके अक्रॉस मेन करंट यानी कंडक्शन करंट पास करने लगेगा। तो यहाँ के बाद VBO के बाद जो आपका स्टार्ट हो रहा है मोड, इसी को हम लोग क्या कहेंगे, फॉरवर्ड कंडक्शन मोड कहेंगे। अब फॉरवर्ड कंडक्शन मोड में होगा क्या, J2 तो आपका अब शॉर्ट हो गया है, यानी कि आपको मालूम है जब शॉर्ट हो जाता है या शॉर्ट सर्किट है या स्विच क्लोज हो गया है, इसका मतलब करंट क्या होगा, बहुत तेजी से बढ़ेगा। अब करंट की वैल्यू, एनोड करंट की वैल्यू बहुत ज़्यादा होगी और यहाँ पर क्या होगा, जो वोल्टेज हो रहा था ये वोल्टेज की वैल्यू क्या हो जाएगी, घट जाएगी, क्योंकि अब शॉर्ट हो गया। पहले तो ओपन था, वोल्टेज बढ़ा रहे थे, लेकिन जैसे ये शॉर्ट हो गया है, ब्रेकडाउन हो गया है, तो इसके अक्रॉस वोल्टेज क्या हो जाएगा, घट जाएगा। तो अब उसी चीज को ग्राफ में हमने दिखाया है। ये डॉटेड लाइन जो दिखा रहा है, क्या मतलब हुआ, जो ब्रेक ओवर वोल्टेज ब्रेकडाउन हो गया उसके बाद एनोड टू कैथोड वोल्टेज की वैल्यू क्या हो जाएगी, घट जाएगी, क्योंकि ये अब J2 terminal कहाँ आ गया, फॉरवर्ड के अंदर आ गया है, ये शॉर्ट हो गया इसीलिए वोल्टेज घट गया है, इतना ही वोल्टेज है। और इस वोल्टेज पर क्या हो रहा है, करंट की वैल्यू बहुत तेजी के साथ बढ़ रही है। एनोड करंट हम जिसको बोल रहे हैं या इसी को हम लोग फॉरवर्ड कंडक्शन करंट बोल रहे हैं। बहुत अच्छे से आपको समझ में आ गया हो गया। फॉरवर्ड कंडक्शन मोड में क्या हुआ, J2 failure हुआ, J2 जैसे ही फेलवर होगा वोल्टेज की वैल्यू घट जाएगी, क्योंकि हमको मालूम है शॉर्ट सर्किट में वोल्टेज घट जाता है और करंट बहुत तेजी से बढ़ता है। तो यहाँ पर वोल्टेज घट गया है और करंट बहुत तेजी के साथ बढ़ा है, जिस करंट को हम लोग एनोड करंट बोलेंगे या इसी को हम लोग फॉरवर्ड कंडक्शन करंट बोलेंगे। और इस मोड को, जिस मोड के अंदर J2 failure हो जा रहा है, ब्रेकडाउन हो जा रहा है, करंट तेजी के साथ बढ़ रहा है, इस मोड को हम लोग क्या बोलेंगे, फॉरवर्ड कंडक्शन मोड बोलेंगे। तीनों मोड आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, reverse blocking mode, forward blocking mode and forward conduction mode. अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, उसको बहुत ध्यान से समझिएगा। यहाँ से अब कंसेप्ट आता है गेट का। ये तीनों टर्मिनल के अंदर यानी तीनों केस के अंदर अभी तक गेट टर्मिनल का कोई रोल हमने बताया है और ना ही गेट करंट का हमने जिक्र किया है कहीं पर। लेकिन अब गेट करंट का क्या रोल है उसको समझिए कि यदि हम लोग यहाँ से क्या P और N terminal है, तो यदि यहाँ से हम क्या करें, एक बैटरी कनेक्ट कर देते हैं, इस बैटरी की वजह से क्या होगा, यहाँ पर एक करंट फ्लो होगा, जिस करंट को हम क्या बोलेंगे, गेट करंट बोलेंगे। और इस गेट करंट की वजह से क्या होगा, यहाँ पर देखिए एन प्लस रीजन है। एन प्लस रीजन का मतलब क्या होता है, heavily doped region. Heavily doped region है, इसका मतलब क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन जो यहाँ से निकलकर इधर मूव करने लगेगा। तो कुछ इलेक्ट्रॉन तो इधर मूव करेगा, लेकिन इसका काइनेटिक एनर्जी इतना ज़्यादा होगा, यहाँ पर तो ये मॉडरेटली डोप्ड है पी रीजन, तो इसमें हेवली डोप्ड है ये एन रीजन, यानी इलेक्ट्रॉन की संख्या बहुत ज़्यादा है, तो कुछ तो यहाँ पर सर्किट में फ्लो होगा और कुछ इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, इस वाले डिप्लीशन लेयर के अंदर चला जाएगा, जहाँ पर होल को डिफ्यूज करेगा, यानी आपके जो रिवर्स बायस आपका यहाँ पर चैनल था, रिवर्स बायस डिप्लीशन लेयर था, इसको क्या करेगा, इसके विड्थ को घटाने लगेगा। और घटाते घटाते क्या होगा, एक समय आएगा जिसकी वजह के कारण करंट बहुत आसानी से इलेक्ट्रॉन मूव करेगा और एनोड करंट कैथोड की तरफ फ्लो होने लगेगा। यानी जैसे ही आप बैटरी कनेक्ट करते हैं गेट और कैथोड टर्मिनल के क्रॉस, यहाँ पर एक गेट करंट फ्लो होगा, जिस गेट करंट की वजह से डिप्लीशन लेयर जो रिवर्स बायस के अंदर था J2, ये बहुत जल्दी फेलवर हो जाएगा, यानी बहुत आसानी से आपका एनोड करंट फ्लो होगा। यानी कि ये जो गेट करंट है ये क्या कर रहा है, J2 को फेलवर होने में मदद कर रहा है, इसीलिए इसको ट्रिगरिंग बोलते हैं हम लोग। ट्रिगरिंग का मतलब क्या, फास्ट करना प्रोसेस को। जैसे मान के चलिए एग्जाम्पल हम बच्चों को दिया था, आप लोग भी ध्यान से समझिएगा। जैसे आप कोयला का चूल्हा सुलगा रहे हैं, पंखा खूब झल रहे हैं, लेकिन वहाँ पर जल्दी वो नहीं जलेगा, लेकिन थोड़ा सा करासन तेल दे दीजिएगा तो वही क्या हो जाएगा, जल्दी वो स्टार्ट, यानी जल्दी चूल्हा जल जाएगा। यानी क्या मतलब हुआ कि आप पंखा झलते रहिएगा तब तो वो थोड़ा समय लेगा ज़्यादा, लेकिन आपका चूल्हा जलेगा। लेकिन उसी में अगर कोयले के अंदर थोड़ा सा किरासन तेल दे दीजिएगा तो क्या होगा, आपका चूल्हा जल्दी जल जाएगा। वही काम गेट ट्रिगरिंग कर रहा है कि आपका एनोड टू कैथोड वोल्टेज बढ़ाते जाएगा बढ़ाते जाएगा, ब्रेक ओवर जब हमको वोल्टेज मिल जाएगा तो anode to cathode current flow होगा। लेकिन गेट ट्रिगरिंग आप दे दीजिएगा, गेट करंट दे दीजिएगा तो आपका बहुत जल्दी J2 failure हो जाएगा और बहुत फास्टली आपका एनोड करंट फ्लो होने लगेगा। उसी चीज़ को यहाँ पर हम डायग्राम की मदद से दिखाया है कि यदि ब्रेक ओवर वोल्टेज यहाँ पर है, लेकिन अगर हम उससे पहले ही गेट करंट अप्लाई करते हैं जिसको IG1 हम नाम देंगे, तो IG1 अगर गेट करंट दीजिएगा तो इस ब्रेक ओवर वोल्टेज, मान के चलिए पहले 100 वोल्ट पर ब्रेक ओवर हो रहा था, तो अब गेट करंट बगल से आप साइड से दे रहे हैं तो अब क्या होगा, 90 ही वोल्ट पर वो क्या हो जाएगा, कंडक्शन स्टार्ट कर देगा, यानी यहाँ से आपका करंट फ्लो होने लगे।
गेट करंट और बढ़ाया आपने आई जी टू की वैल्यू, यानी देखिए यहाँ से मैग्नीट्यूड ज़्यादा दिखा रहे हैं, ये वाला करंट आपका क्या हो रहा है, ज़्यादा हो रहा है। आई जी टू की वैल्यू पहले से ज़्यादा दीजिएगा, पहले दस दे रहे थे आप बीस एम्पियर दीजिएगा तो क्या होगा, हालांकि बहुत कम दिया जाता है माइक्रो और मिली के अंदर, लेकिन एग्जाम्पल के लिए आपको बोल रहे हैं। तो अब क्या होगा, सौ की जगह पहले नब्बे हो रहा था, अब आई जी टू और बढ़ा दिया, तो अब जो we to की वैल्यू है देखिए पहले से क्या होगा, कम हो गया, यानी अब अस्सी वोल्ट के अंदर ही क्या हो जाएगा, ब्रेकडाउन। आई जी थ्री की वैल्यू और बढ़ा है तो अब पहले से कम वोल्टेज पर, यानी आपका मान के चलिए सत्तर ही वोल्ट पर क्या हो जाएगा, ब्रेक ओवर हो जाएगा, यानी कंडक्शन स्टार्ट हो जाएगा। तो आपको समझ में आया होगा इंपॉर्टेंस क्या, हम किसी के साथ लड़ने गए तो हमको मालूम है सामने वाले को हम हरा देंगे, लेकिन अगर हम अपने साथ दो बच्चा तीन बच्चा को और साथ में ले जाएंगे तो बहुत जल्दी हम सामने वाले को हरा पाएंगे। तो वही काम क्या है, गेट ट्रिगरिंग का है। एनोड टू कैथोड वोल्टेज बढ़ाते जाइएगा, ब्रेक ओवर अगर होगा तो कंडक्शन होगा, लेकिन गेट ट्रिगरिंग आप दीजिएगा तो बहुत जल्दी यानी कि कम ब्रेक ओवर वोल्टेज से ही क्या हो जाएगा, कम वोल्टेज पर कंडक्शन स्टार्ट हो जाएगा और फॉरवर्ड कंडक्शन करंट फ्लो होने लगेगा। क्लियर हो गया होगा। अब लास्ट दो इंपॉर्टेंट डिफिनेशन देख लीजिए, एक होता है लैचिंग करंट और एक होता है होल्डिंग करंट। लैचिंग करंट किसको बोलते हैं, तो डिफिनेशन हमने लिखा है minimum amount of anode current, ये एनोड करंट है, minimum amount of anode current require to turn on the SCR, यानी कम से कम इतना एनोड करंट, ये जो जे टू फेलवर हो रहा है एनोड करंट फ्लो हो रहा, तो इतना करंट फ्लो हो जाए कि क्या हो जाए, SCR आपका ऑन हो जाए। तो लैचिंग करंट ऐसा करंट होता है जिस करंट के बाद ये मिनिमम करंट, इससे आगे बढ़िएगा तो क्या होगा आपका SCR ऑन हो जाएगा, इससे नीचे रहिएगा तो SCR ऑन नहीं होगा। तो मिनिमम अमाउंट ऑफ करंट, वो कम से कम करंट जिस करंट, जो करंट हमको रिक्वायर्ड है किसके लिए, SCR को ऑन होने के लिए। तो यहाँ पर हम दिखाते हैं लैचिंग करंट, ये मिनिमम करंट है जिस करंट पर SCR क्या होगा, ऑन होगा। इस लैचिंग करंट से ऊपर बढ़िएगा तब, लैचिंग करंट से अगर कम रहिएगा आप तो SCR ऑन नहीं होगा। उसी चीज़ को यहाँ पर लिखा, एनोड करंट जब बढ़ जाता है किससे, लैचिंग करंट से, तो SCR क्या होगा, ऑन होगा। लैचिंग करंट क्या है, ऐसा करंट है जिस करंट से अगर हमारा एनोड करंट बढ़ेगा तभी SCR ऑन होगा। दूसरा होता है holding current, maximum amount of current, maximum amount of amount of current, sorry maximum amount of anode current below which SCR will not conduct. ये वो मिनिमम करंट है, यहाँ पर दिखाया दिया हमने, बीच में होल्डिंग करंट दिखाया अपने मन से, ये वो करंट है जिससे नीचे अगर हमारा एनोड करंट चला जाएगा तो SCR क्या होगा, कंडक्ट नहीं करेगा, यानी ऑफ की तरह बिहेव करेगा। Maximum amount of anode current below which SCR which, अगर यहाँ पर अगर होल्डिंग करंट मानते हैं तो इससे नीचे अगर आपका एनोड करंट रहेगा तो SCR कंडक्ट नहीं करेगा, यानी SCR ऑन नहीं होगा, वो ऑफ स्टेट में रहेगा। तो होल्डिंग करंट क्या है, अगर एनोड करंट होल्डिंग करंट से क्या रहेगा, अगर कम रहेगा होल्डिंग करंट से तो SCR क्या होगा, ऑफ होगा। और लैचिंग करंट से ज़्यादा रहेगा एनोड करंट तो आपका क्या होगा, SCR ऑन होगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए एक पॉइंट जो अभी गेट वाला समझा रहे थे उसी को लिख दिया हमने, when gate triggering is applied SCR, जब गेट ट्रिगरिंग हम लोग देते हैं SCR के क्रॉस तो क्या होगा, applied SCR turn on at lower voltage, यानी ब्रेक ओवर वोल्टेज से पहले ही लोअर वोल्टेज पर ब्रेकडाउन हो जाएगा यदि अगर हम गेट ट्रिगरिंग देते हैं तो। आई होप आपको बहुत अच्छे से सारा कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा, जितना भी चीज़ था आपको एक एक करके बहुत अच्छे से हमने एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। Reverse blocking mode, forward blocking mode, forward conduction mode, latching current, holding current, gate triggering क्या है, गेट करंट देने से हमारा कंडक्शन किस तरह से हो रहा है, वो सारी बात आपको बहुत अच्छे से हमने एक्सप्लेन करने का प्रयास किया। आई होप आपको बहुत अच्छे से ये सारा पॉइंट क्लियर हो गया होगा। यदि अभी भी किसी प्रकार का डाउट है तो हमारे व्हाट्सएप पर मैसेज करके या कॉल करके हमसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं नए वीडियो में। Thank you.